Hello students, IUPAC lecture series के अंदर प्रीवियस लेक्चर के अंदर मैंने आपको आईयूपीएसी के रूल्स समझाए थे। अब उन रूल्स को एग्जाम्पल्स में कैसे एप्लीकेबल करते हैं, कैसे इनका यूज़ किया जाता है, उनकी बात अपन करते हैं। मैंने कुछ एग्जाम्पल ले रखे हैं पीछे और इनके ऊपर अपन रूल्स अप्लाई करते हैं और इनका आईयूपीएसी नेम लिखते हैं। ठीक है, चलो मैंने थर्ड रूल जो मेरा सबसे इंपॉर्टेंट रूल है ये मैंने सबसे ऊपर लिख दिया है। आप भी कोशिश करें कि शुरू में जब आप एग्जाम्पल लिख रहे हो तो अपने थर्ड रूल को हमेशा पास रखें और उसके अकॉर्डिंग आप हमेशा सही नाम लिख पाएंगे। सबसे पहला रूल था हमारे पास आईयूपीएसी का मेन कार्बन चेन का सिलेक्शन करना। क्योंकि यहाँ पर एक ही कार्बन है तो चेन सेलेक्ट करना एक फॉर्मेलिटी रह जाता है और नंबरिंग करना जो कि हमारा सेकंड रूल था वो भी एक तरह का फॉर्मेलिटी रह जाता है, क्योंकि यहाँ पर एक ही चेन है, एक ही कार्बन है, तो उसी को चेन में लेना पड़ेगा और नंबरिंग भी उसी को देनी पड़ेगी। ठीक है, मैं सीधा सीधा अपने थर्ड रूल पे आ जाता हूँ। Third rule SP. SP का मतलब होता है कि सबसे पहले आपको सब्सटीट्यूएंट्स का नाम लिखना है, और सब्सटीट्यूएंट्स कौन होते हैं? जो मेन कार्बन चेन से बाहर रह जाते हैं। ये सब मैंने बातें आपको प्रीवियस लेक्चर्स में सिखा रखी है, आप मेरे एक दो पहले वाले लेक्चर देखोगे तो आपको हर टर्म के बारे में पता चलेगा। तो एसपी यानी कि सब्सटीट्यूएंट्स का नाम सबसे पहले लिखा जाता है, और सब्सटीट्यूएंट्स का मतलब होता है जो मेन कार्बन चेन से बाहर रह जाते हैं। क्योंकि यहाँ मेन कार्बन चेन से बाहर कोई नहीं है, इसका मतलब कोई सब्सटीट्यूएंट है नहीं। प्राइमरी प्रीफिक्स आपको पता ही है, साइकिल के लिए लिखा जाता है, और यहाँ पर किसी तरह की कोई साइकिल भी नहीं दे रखी, ओपन चेन कंपाउंड दे रखा है। वर्ड रूट का मतलब होता है कि आपने जो चेन सेलेक्ट कर रखी है उसके अंदर कितने कार्बन हैं। आपको यहाँ साफ साफ एक कार्बन दिखाई दे रहा होगा, और एक कार्बन को क्या बोलते हो? एक कार्बन को बोलते हो मैथ। तो सबसे पहले हमने लिख दिया मैथ, क्योंकि मेरे पास एसपी और पीपी है ही नहीं, सीधा डब्ल्यू आर। पी एस ये बताता है हमें कि हमारे कंपाउंड में सिंगल, डबल और ट्रिपल बॉन्ड में से क्या प्रेजेंट है। तो चूंकि यहाँ पर सारे सिंगल बॉन्ड प्रेजेंट है और सिंगल बॉन्ड के लिए लगाते हो एन, और सबसे लास्ट में ये सफिक्स यूज करते हो फंक्शनल ग्रुप के लिए, और यहाँ कोई फंक्शनल ग्रुप नहीं है, इसका मतलब मेरा नाम हो जाएगा मिथेन। मैं नेक्स्ट एग्जांपल की तरफ चलता हूँ। मैंने चेन का सिलेक्शन कर लिया, अब मुझे नंबरिंग करनी है, चाहे इधर से करो चाहे इधर से करो, एक ही बात है, कहीं से भी आप कर दो, दोनों कार्बन हैं, इधर से करो चाहे किनारे से किनारे, किसी भी किनारे से करो, कोई फर्क नहीं पड़ रहा, क्योंकि सब्सटीट्यूएंट वगैरह कुछ लगे हुए ही नहीं है। जब तक substituent, multiple bond, functional group नहीं आता तब तक इतना कोई ज़्यादा नंबरिंग का इंपॉर्टेंस नहीं रहती। सब्सटीट्यूएंट है नहीं तो एसपी लगाना नहीं है, साइकिल है नहीं तो पीपी लगाना नहीं है, सीधा सीधा W R. Main carbon chain में कितने कार्बन हैं? दो कार्बन है, उसको लिखेंगे अपन एथ। सारे सिंगल बॉन्ड है इसलिए लिखेंगे एन, कोई फंक्शनल ग्रुप नहीं है इसलिए मतलब सफिक्स तो लगाएंगे नहीं, तो नाम हो गया आपके पास एथेन।
नेक्स्ट थर्ड, ये लो भाई मेन कार्बन चेन, किसी भी किनारे से कर दो नंबरिंग, क्योंकि सब्सटीट्यूएंट तो है ही नहीं, यानी चेन से बाहर तो कोई रह ही नहीं रहा, सब तो चेन में आ रहे हैं। सब्सटीट्यूएंट है नहीं, साइकिल है नहीं, सीधा सीधा वर्ड रूट लगाओ, तीन कार्बन है तो प्रोपेन। उसी तरह से यहाँ पर पाँच कार्बन है और पाँच के लिए पेंट वर्ड का यूज करते हो, इसलिए नाम क्या हो गया आपके पास, पेंटेन। सही है। नेक्स्ट, साइकिल के केस में साइकिल मेन कार्बन चेन बन रही है, ठीक है। तो अब चूँकि सब्सटीट्यूएंट वगैरह कुछ लगे हुए नहीं है, इसलिए नंबरिंग का फिर कोई इंपॉर्टेंस नहीं है, आप कहीं से भी नंबरिंग कर दो अभी कोई फर्क नहीं पड़ेगा। नंबरिंग सिर्फ ये बता रही है कि कितने कार्बन हैं यहाँ पर। सब्सटीट्यूएंट है नहीं, लेकिन इस बार साइकिल है, और साइकिल जब आती है तो उसके लिए लगाते हैं अपन साइक्लो। तो मैंने पीपी में क्या लिख दिया इस बार, साइक्लो। प्राइमरी प्रीफिक्स साइकिल को बारे में बताती है, एक साइकिल है तो साइक्लो। क्योंकि साइकिल के अंदर तीन कार्बन है तो वर्ड रूट में तीन कार्बन को बोलते हैं प्रॉप, तो साइक्लो प्रॉप। सारे सिंगल बॉन्ड है इसलिए पीएस की जगह क्या आ जाएगा, पीएस वाली जगह एन आ जाएगा, क्योंकि सिंगल बॉन्ड को एन से रिप्रेजेंट करते हैं। फंक्शनल ग्रुप है नहीं तो सफिक्स लगा नहीं। तीन कार्बन को जब आप साइक्लोप्रोपेन बोल रहे हैं तो पाँच कार्बन को साइक्लोपेंटेन बोला जाएगा और छह को साइक्लो हेक्सेन बोला जाएगा। सही है। तो इस तरह से अपन सिंपल मॉलिक्यूल्स के नाम लिख लेते हैं। अब मैं कुछ और एग्जांपल लेता हूं जिसके अंदर मैं सब्सटीट्यूएंट को इंट्रोड्यूस करता हूं और फिर अपन उनके नाम लिखते हैं। कुछ एग्जाम्पल हैं जिसमें मैंने सब्सटीट्यूएंट लिए हैं, चलो देखते हैं इनका नाम कैसे लिखा जाता है। सबसे पहला काम है मेन कार्बन चेन का सिलेक्शन करना। तो ये मैंने मेन कार्बन चेन सेलेक्ट कर ली, ठीक है। अब टर्मिनल टू टर्मिनल नंबरिंग करनी पड़ती है, तो नंबरिंग करने के लिए किनारे से किनारे को चूज़ किया जाता है और उस किनारे से नंबरिंग स्टार्ट करते हैं जहाँ से हमारे फंक्शनल ग्रुप को कम नंबर मिले या multiple bond, double bond, triple bond को कम नंबर मिले या सब्सटीट्यूएंट्स को कम नंबर मिले। क्योंकि इससे पहले वाले एग्जाम्पल में उनमें से कुछ आया नहीं था, लेकिन इस बार सब्सटीट्यूएंट आया है, तो मैं उस किनारे से नंबरिंग करूंगा जहां से सब्सटीट्यूएंट्स को कम नंबर मिले। सब्सटीट्यूएंट कौन है? ये जो चेन से बाहर रह गया, ब्रोमो। अब इधर से नंबरिंग करूंगा तो भी ब्रोमो दो नंबर पे है और उधर से नंबरिंग करूंगा तो भी ब्रोमो दो नंबर पे है। ब्रोमीन को तो दो ही नंबर मिलने हैं, क्योंकि नंबरिंग तो किनारे से किनारे होगी, बीच से तो कर नहीं सकते। नाम अरेंज करते हैं। सबसे पहले सब्सटीट्यूएंट का नाम, सब्सटीट्यूएंट का नाम विथ पोजीशन लिखना पड़ता है, तो मैंने लिखा टू ब्रोमो क्योंकि दो नंबर पे आ रहा है। साइकिल है नहीं, मेन कार्बन चेन के अंदर तीन कार्बन है, तो टू ब्रोमो के बाद लगाऊंगा प्रॉप, सारे सिंगल बॉन्ड है इसलिए लगाऊंगा एन, तो नाम हो गया टू ब्रोमो प्रोपीन।
मैं वापस चेन सेलेक्ट करता हूं और मुझे इस बार वापस नंबरिंग करनी है। तो देखो इधर से नंबरिंग करूंगा तो भी सब्सटीट्यूएंट दो नंबर पे है और इधर से नंबरिंग करूंगा तो भी सब्सटीट्यूएंट दो नंबर पर है, यानी सब्सटीट्यूएंट को तो बराबर नंबरिंग मिल रही है। अब जब इस तरह का केस आपके सामने आए कि सब्सटीट्यूएंट को बराबर नंबरिंग मिले दोनों किनारे से और बीच में भी कुछ सब्सटीट्यूएंट प्रेजेंट हो, तो आप दोनों तरफ से नंबरिंग कर दो, क्योंकि आपको लोएस्ट काउंट चेक करना पड़ेगा। यहाँ पर लोएस्ट काउंट कैसे चेक करते हैं उसकी बात करते हैं। आप दोनों तरफ से नंबरिंग कर दो, आप ऊपर से भी नंबरिंग करो यानी इस किनारे से भी नंबरिंग करो, और आप ये नीचे से यानी कि इस किनारे से भी आपको क्या करनी पड़ेगी, नंबरिंग करनी पड़ेगी। आप दोनों तरफ से क्या कर दो, नंबरिंग कर दो, और फिर जहां जहां पर सब्सटीट्यूएंट्स आए हैं उन उन पोजीशंस को एक बार जोड़ लो। जैसे ऊपर वाली नंबरिंग में दो, तीन और पांच पे आया है तो दो प्लस तीन प्लस पाँच दस आ गया इसका सम। और नीचे वाली नंबरिंग से दो, चार और पांच आया है, ग्यारह आ गया इसका सम। तो लोवेस्ट काउंट का मतलब इस तरह से सब्सटीट्यूएंट्स की पोजीशन जोड़ने के बाद जो पोजीशन सबसे कम जोड़ दे या जहां पे सम सबसे कम आए वो हमारी सही नंबरिंग होती है। इसका मतलब ऊपर वाली नंबरिंग सही है, तो नाम उसके अकॉर्डिंग लिखना पड़ेगा। तो उसके अकॉर्डिंग नाम लिखूंगा तो यहाँ पर भी ब्रोमो है और यहाँ पर भी ब्रोमो है, यानी दो नंबर और पांच नंबर दोनों में ब्रोमो है, तो मैं लगाऊंगा टू फाइव डाई ब्रोमो। दोनों ब्रोमो ब्रोमो है तो डाई ब्रोमो लगा दिया। क्लोरीन तीन नंबर पे आ रहा है तो मैं लगा दूंगा थ्री क्लोरो। चेन में छह कार्बन हैं तो मैं लगा दूंगा हेक्स, सारे सिंगल बॉन्ड है इसलिए लगा दूंगा इन। तो नाम हो गया आपके पास हेक्सेन। चलो भाई नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं अपन। वही चेन सेलेक्ट कर ली अपन ने, इधर से भी सब्सटीट्यूएंट को दो नंबर मिल रहे हैं और इधर से भी सब्सटीट्यूएंट को दो नंबर मिल रहे हैं, तो चलो दोनों तरफ से नंबरिंग कर देते हैं। One two three four five six. ऊपर वाले जोड़ो कहाँ कहाँ आ रहे हैं सब्सटीट्यूएंट, दो नंबर पे, चार नंबर पे, पांच नंबर पे। नीचे जोड़ो दो नंबर पे, तीन नंबर पे, पांच नंबर पे। नीचे वाला सम कम मिल रहा है, इसका मतलब नीचे वाली नंबरिंग सही है। अब सब्सटीट्यूएंट देखो, bromo nitro chloro alphabetically arrange करेंगे तो सबसे पहले आएगा फाइव ब्रोमो। देखो ध्यान रखना, लिखते समय मैथ्स के नंबर मत देखो कि भाई क्लोरी दो नंबर पे आ रहा है और ब्रोमीन पांच नंबर पे आ रहा है तो पहले दो क्लोरो लगाएं ना। नाम जो है ना सब्सटीट्यूएंट का, उनका अल्फाबेटिकल ऑर्डर फॉलो होता है, यानी जो पहले आएगा अंग्रेजी में अल्फाबेटिकल में उसको पहले लिखा जाएगा। तो पांच पे ब्रोमो, टू पे क्लोरो, थ्री नाइट्रो, छह कार्बन का हेक्सेन। क्योंकि नीचे वाली नंबरिंग सही है तो नीचे वाली नंबरिंग के अकॉर्डिंग नाम लिखा है फाइव ब्रोमो, टू क्लोरो और थ्री आपके नाइट्रो। कंफ्यूजन ना हो तो इसलिए मैंने, मैं क्या करता हूँ, ऊपर वाली नंबरिंग मिटा देता हूँ, क्योंकि मुझे क्या करना पड़ेगा, नीचे वाले के अकॉर्डिंग नाम लिखना है, तो जो गलत नंबरिंग है वो मैं मिटा देता हूँ ताकि कंफ्यूजन ना रहे आपको। ठीक है, चलो नेक्स्ट पढ़ते हैं अपन आगे। साइकिल मेन कार्बन चेन है, साइकिल मेन कार्बन चेन बनती है और नंबरिंग करना हो तो चूंकि साइकिल मेन कार्बन चेन बनी है और ये साइकिल का मतलब गोला और गोले का कोई भी किनारा नहीं होता, यानी कि इसके हर कार्बन से आप कहीं से भी नंबरिंग स्टार्ट कर सकते हो, किनारे से किनारे का अब यहाँ पे कोई मतलब नहीं। जब ओपन चेन होती है तब तो आप किनारे से किनारे जाते हो, लेकिन जब साइकिल है तो उसका तो कोई किनारा है ही नहीं, यानी आप किसी भी कार्बन से नंबरिंग स्टार्ट कर सकते हो, लेकिन किससे करोगे, जहां से आपके सब्सटीट्यूएंट्स को क्या मिले, कम नंबर। इधर ब्रोमो को कम नंबर मिल रहा है, इधर क्लोरो को कम नंबर मिल रहा है, ठीक है, तो चाहे इधर से करो चाहे इधर से करो, सब्सटीट्यूएंट को तो एक एक नंबर ही मिल रहा है। और इस बार बीच में कोई दूसरे सब्सटीट्यूएंट है ही नहीं, तो जाहिर सी बात है कि लोवेस्ट काउंट देखने का मतलब ही नहीं है, क्योंकि लोवेस्ट काउंट तब देखते हैं जब दोनों तरफ से सेम नंबरिंग मिलती है और बीच में भी सब्सटीट्यूएंट्स आते हैं, लेकिन यहाँ इनके बीच में तो कोई और है नहीं। तो अब अपने को सीधा सीधा सबसे लास्ट में जो अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर का तरीका है, जो सेकंड रूल के अंदर नंबरिंग में सबसे लास्ट में जो अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर का तरीका है वो अपने को यहाँ पर अप्लाई करना पड़ेगा। और क्लोरो और ब्रोमो में से किसको नंबरिंग दूंगा मैं, मैं ब्रोमो को नंबरिंग दूंगा और क्लोरो को बाहर रख दूंगा, तो नाम हो जाएगा वन ब्रोमो फोर क्लोरो, सबसे पहले सब्सटीट्यूएंट फिर साइकिल, साइक्लो हेक्सेन, क्योंकि छह कार्बन यहां पर दे रखे हैं। सही है। इस बार भी सेम वही चीज है, साइकिल है और अल्फाबेटिकल मुझे नाइट्रो और ब्रोमो में से ब्रोमो को चूज करना पड़ेगा, तो वन ब्रोमो टू नाइट्रो, और इस बार पांच कार्बन की साइकिल है तो मैंने लगा दिया साइक्लो पेंटेन। पांच कार्बन की साइकिल है तो मैंने लगा दिया साइक्लो पेंटेन। इधर से जाओ तो भी दो नंबर पे है, इधर से जाओ तो भी दो नंबर पर है, और बीच में कोई सब्सटीट्यूएंट है ही नहीं, तो फिर आप कहीं से भी कर दो, दोनों तरफ से ब्रोमीन ब्रोमीन तो है, यहाँ तो अल्फाबेटिकल ऑर्डर भी नहीं देख सकते अपन, दोनों ही ब्रोमो है, कहीं से भी करो एक ही बात है, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। नाम लिखो पहले सब्सटीट्यूएंट का, टू फोर डाई ब्रोमो और पांच कार्बन का पेंटेन। टू फोर डाइब्रोमो पाँच कार्बन का पेंटेन। तो इस तरह से आप रूल्स को सामने रखते हुए और फिर जब ये नाम देखोगे तो ये आपको चीज़ समझ में आएगी, क्योंकि इतनी जल्दी हो सकता है कि नए बच्चे को रूल्स याद ना हो। तो आप मेरे प्रीवियस लेक्चर से सबसे पहले रूल्स को शॉर्ट में एक पेज पे लिख लो और उसके बाद आप ये एग्जाम्पल्स अप्लाई करो तो आपको चीज़ें समझ में आने लग जाएगी। आई बात समझ में? अब अपन मल्टीपल बॉन्ड इंट्रोड्यूस करते हुए कुछ नाम लिखते हैं, ठीक है। मल्टीपल बॉन्ड्स वाला एक लास्ट केस बता देता हूँ, तो फिर अपने ये नॉर्मल कैटेगरी खत्म हो जाएगी। फिर अपन फंक्शनल ग्रुप के नाम कैसे लिखे जाते हैं वो अपन नेक्स्ट वीडियो के अंदर डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। तो मैं एक बार मल्टीपल बॉन्ड से रिलेटेड जो नाम लिखे जाते हैं वो मैं आपको एक बार समझा देता हूँ। तो ये कुछ एग्जाम्पल लिए हैं मैंने जिसमें डबल बॉन्ड और ट्रिपल बॉन्ड और कुछ एग्जाम्पल में डबल ट्रिपल के साथ सब्सटीट्यूएंट्स को भी मैंने इंक्लूड किया है। आई बात समझ में? चलो अपन इनके नाम लिखना सीखते हैं, किस तरह से इनका नाम लिखा जाता है। सबसे पहला चेन सिलेक्शन, और साफ-साफ आपको चेन दिखाई दे रही है। नंबरिंग कहीं से ही कर दो, सब्सटीट्यूएंट तो है ही नहीं, सब्सटीट्यूएंट है नहीं तो लिखना ही नहीं है, साइकिल है नहीं, सीधा सीधा मेन कार्बन चेन, कितने कार्बन है, दो कार्बन को बोलते हैं एथ, इस बार डबल बॉन्ड है और डबल बॉन्ड को बोलते हैं ईन, तो नाम हो गया इसका एथीन। ये फिर मेरी मेन कार्बन चेन आ गई, सब्सटीट्यूएंट है नहीं, साइकिल है नहीं, word root main carbon chain में दो कार्बन है तो एथ, इस बार ट्रिपल बॉन्ड आ गया तो मैंने लगा दिया आयन। तो वर्ड रूट के बाद सिंगल डबल ट्रिपल बॉन्ड को लिखना पड़ता है, डबल बॉन्ड आया तो इन लगा दिया, ट्रिपल बॉन्ड आया तो आइन लगा दिया, और जब सारे सिंगल बॉन्ड आते हैं तो अपन इन लगा देते हैं। चलो ये अपने को आपको चेन साफ साफ दिखाई दे रही होगी। अब इसमें चेन सिलेक्शन का एक ही तरीका है, आप इसी तरीके से चेन सेलेक्ट कर सकते हो और कोई दूसरा तरीका तो है नहीं इसमें, ठीक है। अब बात रही नंबरिंग की, तो इधर से मल्टीपल बॉन्ड को एक नंबर मिल रहा है, जबकि इधर से one two three four multiple bond four number आ रहा है और सब्सटीट्यूएंट को कम नंबर मिल रहा है। यानी इस किनारे से मल्टीपल बॉन्ड को कम नंबर मिल रहा है, इस किनारे से सब्सटीट्यूएंट को कम नंबर मिल रहे हैं। सेकेंड रूल के अंदर मल्टीपल बॉन्ड और सब्सटीट्यूएंट्स में से मल्टीपल बॉन्ड को प्रायोरिटी देते हैं। इसका मतलब मल्टीपल बॉन्ड्स का ध्यान रखते हुए उसको कम नंबर मिलना चाहिए। ये लो नंबरिंग कर दी। सबसे पहले सब्सटीट्यूएंट का नाम, तो ये लो फोर ब्रोमो, साइकिल है नहीं, मेन कार्बन चेन में पाँच कार्बन है, और चूंकि डबल बॉन्ड आ गया एक नंबर पर तो मैंने लगा दिया पीछे वन इन। देखो डबल बॉन्ड को भी पोजीशन के साथ लगाना पड़ता है, बिना पोजीशन लगाओगे तो पता नहीं चलेगा ना मॉलिक्यूल में कहाँ प्रेजेंट है, कितने नंबर पे प्रेजेंट है।
चेन आपके सामने है, चेन को तो अब क्या देखना, यही चेन हो सकती है, कोई दूसरा ऑप्शन तो है नहीं। नंबरिंग देखता हूं मैं, इधर से देखूं तो मल्टीपल बॉन्ड को एक नंबर मिल रहा है, इधर से करूं तो मल्टीपल बॉन्ड को दो नंबर मिल रहा है। तो जाहिर सी बात है मल्टीपल बॉन्ड को जहां कम नंबर मिलेंगे उसी तरफ जाऊंगा। तो one two three four five numbering कर दी। सब्स्टिट्यूएंट है नहीं, साइकिल है नहीं, वर्ड रूट में पांच कार्बन है। अब डबल बॉन्ड को लिखते हैं ईन, ट्रिपल बॉन्ड को लिखते हैं आयन। ई और वाई में से ई अल्फाबेटिकली पहले आता है, तो वन ईन और थ्री आयन, ये मैंने पहले लगा दिया क्योंकि ई अल्फाबेटिकली पहले आता है, अल्फाबेटिकल ऑर्डर से अरेंज कर दिया। इस बार फिर डबल बॉन्ड सेम वही है, इधर से दो नंबर पे आता है, इधर से एक नंबर पर ही आ रहा है, तो सब्स्टिट्यूएंट है नहीं, पांच कार्बन है, तो इस बार मैंने लिखा पेंटा। देखो हर बार तो मैं पेंट ब्यूट एथ लगा रहा था, इस बार ये ए एक्स्ट्रा लगा दिया। जब भी डबल बॉन्ड आपके पास एक से ज़्यादा आए उसको बोलते हैं पॉलीईन, और पॉलीईन के केस में आपको एक, एक एक्स्ट्रा ए लगाना पड़ता है। हेक्स होता तो हेक्सा लिखता, ब्यूट होता तो ब्यूटा लिखता, ठीक है, ऑक्ट होता तो ऑक्टा लिखता, पेंट है तो पेंटा लिख रहा हूँ, पेंटा वन थ्री डाइईन। एक एग्जाम्पल और देखो, ये साइकिल आ गई, one two three four five six. Cycle के अंदर आप कोई से भी कार्बन से नंबरिंग कर सकते हो, तो जहां से मल्टीपल बॉन्ड को एक नंबर मिल रहा है वहीं से ही करूंगा मैं तो, ठीक है। अब चाहे इधर से करो चाहे इधर से करो तो एक ही बात है, सिमेट्रिकल है, दोनों एक ही बराबर है। इधर से करोगे तो इसको एक नंबर, इसको चार नंबर मिलेगा, इधर से करोगे तो इसको एक नंबर, उसको चार नंबर मिल जाएगा, वो तो बात एक ही है। सब्स्टिट्यूएंट है नहीं, साइकिल है, साइकिल है तो लगाओ साइक्लो और हेक्सा। हेक्सा क्यों? क्योंकि डबल बॉन्ड एक से ज़्यादा है। कहाँ कहाँ प्रेजेंट है? एक और चार पे, तो वन फोर डाइइन, ठीक है। चलो नेक्स्ट एग्जाम्पल पे चलते हैं। One two three four five six. अब अगर मैं ऊपर से करता ना तो one two three four double bond को तो फोर नंबर मिल जाता, लेकिन ये ब्रोमो मेरा कहाँ चला जाता, छह नंबर पे चला जाता। जबकि इधर से करने पर डबल बॉन्ड को तो एक और चार ही मिल रहे हैं, डबल बॉन्ड को तो अभी भी एक और चार मिल रहे हैं, और इधर से एक नंबर दोगे तो भी डबल बॉन्ड को एक और चार ही मिलेंगे, लेकिन इधर से नंबरिंग करते ही ब्रोमो मेरा तीन नंबर पे आ गया, यानी सब्स्टिट्यूएंट को भी कम नंबर मिल गए। डबल बॉन्ड और सब्स्टिट्यूएंट डबल फायदा हो गया हमारे तो, तो डबल फायदे वाली चीज़ करेंगे अपन। तो नाम लिखूंगा मैं three bromo cyclohexa one four diene. Hexa लगाया क्योंकि डबल बॉन्ड एक से ज़्यादा है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं अपन, one two three four and five, three bromo penta one four diene, सही है, डबल बॉन्ड एक से ज़्यादा है तो पेंटा लगा दिया। सबसे पहले सब्सटीट्यूएंट का नाम, साइकिल है नहीं, वर्ड रूट में पाँच कार्बन तो थ्री ब्रोमो, फिर पेंटा, फिर वन फोर डाइइन। अब कोई कहेगा सर उधर से नंबरिंग क्यों नहीं की, उधर से भी कर दो तो भी सेम ही है, one two three, double bond एक नंबर पे और ब्रोमीन तीन नंबर पे ही आता, तो इधर से करो चाहे उधर से करो, सिमेट्रिकल था, कोई फर्क नहीं पड़ रहा था, चाहे आप उधर से कर दो तो भी नाम क्या लिखा जाएगा, सेम ही लिखा जाएगा। सही है। तो इस तरह से आप एक नॉर्मल आईयूपीएसी कंपाउंड का नाम बड़े ही आसानी से लिख सकते हो। वेरिएशंस की कोई लिमिट नहीं है, आप कहीं पर भी सब्सटीट्यूएंट, कोई भी सब्सटीट्यूएंट जोड़ के आप इस नाम को मॉडिफाइड कर सकते हो। बात समझने की है सिर्फ रूल्स। अब एग्जाम्पल करना आपके हाथ में, जितने एग्जाम्पल करोगे, जितनी प्रैक्टिस करोगे, आपकी उतनी हैबिट पड़ती जाएगी। मैंने सिर्फ और सिर्फ आपको एक जनरल नाम लिखने का इनिशिएट कैसे करते हैं वो तरीका समझा दिया। अब नाम का, नाम में स्ट्रक्चर में वेरिएशन करते हुए डिफरेंट डिफरेंट मॉलिक्यूल्स के नाम आप आराम से लिख सकते हो। मैंने आपको एक जनरल इसकी इन्फॉर्मेशन दे दी कि नाम कैसे लिखे जाते हैं। ठीक है, आई होप आपको ये सिंपल मॉलिक्यूल्स के नाम समझ में आए होंगे। वीडियो पसंद आया तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब और अपने फ्रेंड्स के साथ इसको शेयर ज़रूर कीजिएगा।